नमस्कार, मैं हूं विस्मय अलंकार और अभी मैं Hazaribagh के बड़कागांव इलाके में हूं और यहाँ के एक किसान ने बदलाव किया। बदलाव ये है कि एक तो बड़कागांव का क्षेत्र वैसे भी सब्जियों के लिए बहुत उन्नत रहा है, बहुत मशहूर रहा है, लेकिन इन क्षेत्रों में कभी परवल की खेती नहीं होती थी। परवल jharkhand में भी वैसे भी कम होता है, Hazaribagh में तो होता ही नहीं था। लेकिन जो हमारे साथ आज किसान हैं प्रवीण जी, उन्होंने एक नई पहल की और उन्नत तरीके से न केवल यहाँ पटल उगा रहे हैं, बल्कि परवल को पिछले मार्च से अब तक बेचकर पंद्रह हज़ार से अधिक रुपए ये कमा चुके हैं। कैसे इन्होंने ये सब किया और कैसे दूसरे किसानों को ये प्रेरित कर रहे हैं, आइए इनसे जानते हैं। प्रवीण जी, अ, कैसे लगा कि यहाँ पे परवल होना चाहिए और कितना यहाँ के जलवायु के लिए ये सही है?
देखिए, इसका जो है कहीं भी हो सकता है। ऐसा कुछ नहीं है कि ये परवल जो है सो कि कोई विशेष मिट्टी या विशेष जगह के लिए है। ये जो परवल हम लोग जो लगाए हैं, ये जो है jharkhand में के अनुकूल ही किया गया है। और इसको जो है हम तीन साल पहले जो है हम पलांडू रिसर्च सेंटर है, वहाँ से हम लाए और आज जो है सो हम लगाए हैं यहाँ। और अच्छा है, और सा जो है, और सा फ़सल जो लगाते हैं उससे जो है सो हमको अच्छा लग रहा है।
किसान इधर मुख्यतः पहले तो टमाटर के लिए बड़ा ये प्रसिद्ध था, जो किसान है वो करते थे, फिर तरबूज का वक्त आया, लेकिन दोनों में मौसमी मार बड़े का ज़बरदस्त सामना करना पड़ता है। कई बार फसलें बहुत बड़े स्तर पे ख़राब हो जाती, जैसे इस बार आस तूफान के बाद हुआ। क्या इन सब चीज़ों से ये ये सुरक्षित है कि इसको कीजिए, तीन साल तो आपको फसल मिलता रहेगा?
देखिए, ये जो है खेती जो है, खेती खेती किस्मत पर भी जाता है। और जो है ये जो है खेती लॉन्ग ड्यूरेशन का है, लंबा टाइम तक ये चलता है यानी। तो उसमें है क्या कि मार हो जाता है, मौसम का भी मार होता है और बाज़ार का भी रेट कभी कुछ हो जाता है, कचड़ा हो जाता है। तीन रुपये टमाटर कोई नहीं पूछता है नहीं। तरबूज हम लोग हम लोग खेत में छोड़ दिए और जो है कोई लेने वाला नहीं था। लेकिन आज जो है हम ये पटल जो है डेढ़ कट्ठा यहाँ लगाए हैं और एक जगह जो है आठ कट्ठा लगाए हैं, वो आपको हम वहाँ भी दिखाएंगे। तो ये जो है सभी मार्च से हमको शुरू हुआ और अभी तक जो है सो हर सप्ताह जो है से पंद्रह से बीस के जी होता है यानी डेढ़ कट्ठा में।
आपका एटीएम हो गया ये तो।
जी, तो हम जो है इसको तोड़ते हैं और सुबह बाज़ार ले जाते हैं। तो लोकल लोकल लोग जो हैं सो हम कुछ दिन तो पचास रुपये भी बेचा और चालीस रुपये भी बेचा। अभी जो है ज़्यादा होने लगा मेरे पास तो हम जो है सो व्यापारी को जो है पैंतीस रुपये से सैंतीस रुपये दे रहे हैं।
दे रहे हैं। तो फ़ायदे वाला ये सौदा है।
जी हाँ, एकदम फ़ायदे वाला सौदा है और इसमें बहुत सा मेहनत भी नहीं है।
किसानों को आप कितनी मदद करेंगे अगर कोई ये करना चाहे तो?
देखिए, किसानों को हम जो है जहाँ तक हमको अगर हम खेत में जाके लगवा देंगे, मेरे यहाँ आएंगे, हम फ्री उनको जो है सो जो भी सलाह है हम देंगे उनको, और जहाँ तक होगा वहाँ तक जो है सो हम उनको सहायता करेंगे। और आज जो है हर हमेशा जो है मैं बड़कागांव में जो भी किया कृषि क्षेत्र में मैं नया किया।
अच्छा, कितने किसान अभी आपसे प्रभावित होकर ये कर रहे हैं?
देखिए, अभी मेरे लोकल जो हैं कुछ किसान हैं, चुरचू के किसान हैं, वो भी ले गए थे और Hazaribagh के भी कुछ किसान लोग ले गए थे। लेकिन जो है देखिए, हम बोलेंगे किसान बंधु लोग को कि ये जो है दो चार पाँच लगाने से ये इसमें कोई बेनिफिट नहीं है। जो भी किसान लगाने चाहते हैं, हम लोग तो सीमा छोटे किसान लोग हैं, यानी jharkhand का किसान छोटा किसान, तो हम लोग जो है सो कम से कम एक कट्ठा में लगाएं।
बड़े पैमाने पे। सीमांत किसान, हाँ,
अगर एक कट्ठा में लगाते हैं तभी कुछ तजुर्बा आएगा, तभी जोड़ घटाव आएगा।
अपनाएगा,
ऐसे मेरे अगल बगल में जो है दस दिए हैं, किन्हीं को दस पौधा दिए हैं, यानी किन्हीं को दिए हैं।
मैंने शुरुआत हो गई है,
हाँ, शुरुआत हो गया है। और ये बड़कागांव क्षेत्र में जो है मेरा पूरा भरपूर ये रहेगा कि ये जो है मेरे कुछ जो है नदी किनारे कुछ किसान बंधु लोग का खेत है, हम उधर उधर उन लोग को प्रोत्साहित कर रहे हैं।
वो लोग करें।
और।
तो देखिए, हमारे साथ किसान प्रवीण जी थे और इन्होंने न केवल किसानों की मदद की बात कही, कहा कि अगर आपको किसी भी तरह की ज़रूरत इन क्षेत्रों में परवल की खेती करने के लिए हो तो वो ये करेंगे। विस्मय अलंकार, livelagatar डॉट इन के लिए।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें facebook और Instagram पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे livelagatar डॉट इन के साथ।